नमस्कार साथियों, कैसे हो? भगवान से दुआ करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। साथियों, आज हम बात करेंगे Indian polity test series number 19 भाग 5 संघ सरकार प्रश्नोत्तरी, संघीय व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के टॉप 50 क्वेश्चन जो परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। हो जाइए तैयार, एक बार इसे शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। क्वेश्चन नंबर एक आपके सामने पढ़िए प्यारे विद्यार्थियों, बताइए इसका आंसर क्या होगा। भारतीय संविधान का सबसे बड़ा भाग है ए भाग चार, बी भाग पाँच, सी भाग पंद्रह, डी भाग बीस। बताइए साथियों इसका आंसर क्या होगा। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। सर्वप्रथम मेरी तरफ से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। आज वाली प्रश्नोत्तरी आपकी बहुत ही महत्वपूर्ण जाए प्यारे विद्यार्थियों, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चनों के आंसर आप करो साथियों। बता दो इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर होगा बी भाग पाँच, जो कि भारतीय संविधान का सबसे बड़ा भाग माना जाता है। अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर दो, भारतीय संविधान के भाग पाँच का शीर्षक है, टाइटल है ए राज्य सरकार, बी संघ और राज्य सरकार, सी संघ द यूनियन, डी संघीय सरकार। बताओ साथियों इसका क्या होगा। याद रखना हमेशा हार के डर को जीत के रोमांच से बड़ा मत होने दीजिए। ध्यान देना, हमें जीतना है हर हाल में, कुछ भी हो जाए। इसका आंसर होगा सी संघ द यूनियन है भारतीय संविधान के भाग पांच का शीर्षक। संघीय सरकार मत कर देना जो हम व्यवहार में काम लेते हैं, नहीं, शीर्षक संघ शब्द ही है केवल। क्वेश्चन नंबर तीन, भारतीय संविधान के भाग पांच संघ में अनुच्छेद कहां से कहां तक है? ए इक्यावन से एक सौ बावन तक, बी पचास से एक सौ इक्यावन तक, सी बावन से एक सौ इक्यावन तक, डी बावन से एक सौ बावन तक। बताओ प्यारे विद्यार्थियों क्या हुआ, कंफ्यूज हो गए क्या? साथियों आज ज्यादातर क्वेश्चन अनुच्छेदों के ही हैं। जैसे मैंने कहा ना ये भाग बहुत बड़ा है, बहुत से क्वेश्चन बनते हैं, लेकिन आज मैं केवल अनुच्छेद क्लियर करवाऊंगा। इसका आंसर होगा सी बावन से एक सौ इक्यावन तक है भारतीय संविधान के भाग पांच संघ में अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन तक, कुल सौ अनुच्छेद। क्वेश्चन नंबर चार, भारतीय संविधान के भाग पांच संघ को अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन तक कितने अध्यायों में बांटा गया है? ए एक अध्याय में, बी तीन अध्याय में, सी पांच अध्यायों में, डी छह अध्यायों में। बताओ साथियों, बार बार जीतने वाला जब जीतता है तो सुर्खियां बनती है, लेकिन बार बार हारने वाला जब जीतता है तो है बनता इतिहास, और हमें इतिहास ही बनाना है। इसका आंसर होगा सी, पांच अध्यायों में। भाग पांच जो संघ है ना, वो पांच ही अध्यायों में है, जो आगे छह आएगा वो छह ही अध्यायों में है। नोट कर लो इस बात को। क्वेश्चन नंबर पांच, भारतीय संविधान के भाग पांच संघ के अध्याय एक में कार्यपालिका अनुच्छेद बावन से अठहत्तर तक, तो बताइए अनुच्छेद बावन में किसका उल्लेख है? बता दो साथियों। ए भारत के राष्ट्रपति का, बी भारत के उपराष्ट्रपति का, सी भारत के प्रधानमंत्री का, डी उपरोक्त सभी का। बताओ साथियों, जो असली योद्धा होगा वो हार नहीं मानता, फिर लड़ेगा। परेशान होना बंद करो, फिर से लग जाओ साथियों। अगर एक बार हार गए हो तो जो असली योद्धा होगा ना वो हार नहीं मानता, फिर जरूर लड़ेगा। साथियों इसका आंसर होगा ए, भारत के राष्ट्रपति का। अनुच्छेद बावन में कहा है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद तैयार करो, आज ज्यादातर क्वेश्चन अनुच्छेद के ही होंगे साथियों। क्वेश्चन नंबर छह, भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र इस्तीफा देता है। ए भारत के प्रधानमंत्री को, बी सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को, सी भारत के उपराष्ट्रपति को, डी लोकसभा के अध्यक्ष को। बताओ साथियों, भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र या इस्तीफा देता है। बताओ इसका आंसर क्या होगा? करो मूल्यांकन। कैसी लग रही है आज वाली प्रश्नोत्तरी? बहुत ही रोचक, गजब और महत्वपूर्ण है। इसका आंसर होगा सी, भारत के उपराष्ट्रपति को देगा राष्ट्रपति क्रॉसिंग, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को, उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को त्यागपत्र देता है साथियों। प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट को, वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट को। क्वेश्चन नंबर सात, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति को संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाने का अधिकार प्रदान किया है? ए अनुच्छेद 107 में, बी अनुच्छेद 108 में, सी अनुच्छेद 109 में, डी अनुच्छेद 110 में। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ है कंपटीशनों के अंदर, अति महत्वपूर्ण है साथियों। कोई तेरे साथ नहीं तो भी गम ना कर, दुनिया में खुद से बढ़कर कोई हम सफर नहीं होता है। खुद पर विश्वास करो, कोई और साथ हो या ना हो उसकी परवाह मत करो साथियों। हमें अकेले चलना होगा, हम सफर आपसे बढ़कर कोई नहीं आपका। इसका आंसर होगा बी, अनुच्छेद 108 में, जो तीन तरीके से संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक जो कि भारत का राष्ट्रपति बुलाएगा। अनुच्छेद 108 तैयार कर लेना।
क्वेश्चन नंबर आठ, भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है। ए, भारत का राष्ट्रपति, बी, भारत की जनता, सी, संसद के सदस्य, डी, चुनाव आयोग। ये बताओ साथियों, बहुत ही महत्वपूर्ण है भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति। और याद रखना, प्रधानमंत्री की हमेशा नियुक्ति होती है। भाग पांच बहुत बड़ा है, बहुत से क्वेश्चन निकलते हैं, लेकिन मैंने केवल यहाँ पे अति महत्वपूर्ण अनुच्छेदों से संबंधित ही क्वेश्चन बनाई है। इसका आंसर होगा ए, भारत का राष्ट्रपति भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है और प्रधानमंत्री की हमेशा नियुक्ति होगी पिचहत्तर एक में। क्वेश्चन नंबर नौ, भारतीय संविधान के भाग पांच संघ में अध्याय दो में संसद अनुच्छेद जो कि उन्यासी से एक सौ बाईस तक है, उसमें अनुच्छेद उन्यासी में किसका प्रावधान है? ए भारत के प्रधानमंत्री का, बी भारत के सर्वोच्च न्यायालय का, सी भारत की संसद का गठन, डी भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक का। बताओ अनुच्छेद उन्यासी में किसका प्रावधान है? तू बस खुद पर और खुदा पर, भगवान पर भरोसा रख, एक दिन जरूर विनर होगा। ये अपने दिमाग में बात रखना प्यारे विद्यार्थियों। तू बस खुद पर और खुदा पर भरोसा रख, एक दिन जरूर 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 विनर होगा, विजेता होगा, सफलता मिलेगी। इसका आंसर होगा सी, भारत की संसद का गठन है अनुच्छेद उन्यासी में भाग पांच संघ अध्याय दो जिसका नाम संसद है, उन्यासी से एक सौ बाईस। ये पूरी लाइनें तैयार कर लेना, मेरा उद्देश्य ज्यादा से ज्यादा मैटर पहुंचाना है। क्वेश्चन नंबर दस, भारतीय संसद में शामिल है ए लोकसभा, राज्यसभा, उपराष्ट्रपति, बी लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, सी लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, डी लोकसभा और राज्यसभा। बताओ भारतीय संसद में शामिल है, भारतीय संसद कहा जाता है, भारतीय संसद का अर्थ है। ऐसा क्वेश्चन बहुत बार आता है, कहीं आप सोचते हो कि सर ऐसा क्वेश्चन थोड़ी आता है, हाँ जी आता है, बहुत बार पूछा भी गया है। ऐसे तैयार कर लो। आज ज्यादातर तो अनुच्छेदों से संबंधित है, लेकिन फिर भी बीच-बीच में अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन मैंने डाले हैं, इन्हें जरूर तैयार कर लेना। मेरे औकात से ज्यादा मेरे सपने बड़े हैं और उन्हें पूरा करने की चाहत उससे भी बड़ी है। अपने अंदर दृढ़ निश्चय संकल्प लो कि मेरे औकात से ज्यादा मेरे सपने बड़े हैं और उन्हें पूरा करने की चाहत उससे भी बड़ी है। गौर करो साथियों, इसका आंसर होगा सी, लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति। ये तीन अंग होते हैं संसद के, इन तीनों से मिलकर के संसद बनेगी। अनुच्छेद उन्यासी में ये लिखा हुआ है, दो सदन होंगे, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, तीनों का संयुक्त नाम है संसद, तीनों शामिल होंगे संसद में।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह, राष्ट्रपति संसद में विशेष अभिभाषण देता है कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत? ए अनुच्छेद पिचासी, बी अनुच्छेद छियासी, सी अनुच्छेद सतासी, डी अनुच्छेद अट्ठासी। बताओ साथियों, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, अनुच्छेद तो देखो तैयार करने ही होंगे। तुम्हें अपनी लड़ाई खुद ही लड़नी पड़ेगी, लोग सिर्फ अपना ज्ञान देंगे, साथ नहीं, वो तो मार्गदर्शन दे सकते हैं, जबकि लड़ाई तो आपको स्वयं को ही लड़नी होगी साथियों। इसका आंसर होगा सी, अनुच्छेद सतासी में है। ध्यान देना कि राष्ट्रपति संसद में विशेष अभिभाषण देता है और दो स्थितियों का उल्लेख भी किया गया है जो हमने अपनी क्लास के अंदर पढ़ा था। क्वेश्चन नंबर बारह, भारत का ऐसा पदाधिकारी जो संसद का सदस्य नहीं होता लेकिन उसकी कार्यवाही में भाग लेता है लेकिन मत नहीं देता। ए भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक, बी भारत का केंद्रीय वित्त मंत्री, सी भारत का उपराष्ट्रपति, डी भारत का महान्यायवादी। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा? सीखोगे नहीं तो जीतोगे कैसे? कैसी लग रही है आज वाली प्रश्नोत्तरी बता दो ना साथियों, है ना मजेदार। इसका आंसर होगा डी, भारत का महान्यायवादी जो संसद का सदस्य नहीं होता लेकिन उसकी कार्रवाई में भाग लेता है, चर्चा परिचर्चा करता है लेकिन मत नहीं देता, वोट नहीं देगा। भारत का महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्न में से असंगत है, ऐसे क्वेश्चन तैयार करो साथियों। ए अनुच्छेद उन्यासी संसद का गठन, बी अनुच्छेद अस्सी लोकसभा की संरचना, सी अनुच्छेद तिरासी संसद के सदनों की अवधि, डी अनुच्छेद अट्ठानवे संसद का सचिवालय। बताओ साथियों असंगत, तीन सही है एक गलत है, गलत कौन सा है वो बता दो। बड़ी जीत बड़ा शोर होगा, तुम्हारा सिर्फ वक्त है हमारा दौर होगा, ऐसा मान के चलो साथियों अपने अंदर कि आपका दौर आएगा ऐसा कोई। इसका आंसर होगा बी अनुच्छेद 80 लोकसभा की संरचना। ना जी ना, अनुच्छेद 80 में तो राज्यसभा की संरचना है जबकि लोकसभा की संरचना तो इक्यासी में है और तीनों सही है। क्वेश्चन नंबर चौदह, संसद के सदनों की गणपूर्ति होती है, ये तो बता ही दोगे। ए एक बटा दो, बी दो बटा तीन, सी एक बटा दस, डी एक बटा चार। बताओ साथियों, ऐसे भी लिखा हुआ आ सकता है। हार के जीतने वाले को ही बाजीगर कहते हैं। तो हम अगर एक बार हार भी गए उसके बाद में हमें जीतना है, क्योंकि हार के जीतने वाले को ही बाजीगर कहते हैं साथियों।
इसका आंसर होगा सी, एक बटा दस। दसवां भाग होता है गणपूर्ति लोकसभा की पिचपन, राज्यसभा की पच्चीस। तैयार कर लेना, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, धन विधेयक की परिभाषा भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? फिर आ गया अनुच्छेद, तैयार करो साथियों। आज केवल अनुच्छेदों पर ही ज्यादा गौर है मेरा, इसलिए ये प्रश्नोत्तरी मानो स्पेशल अनुच्छेदों की है जिसे आपको तैयार करना होगा। ए अनुच्छेद 117 में, बी अनुच्छेद 109 में, सी अनुच्छेद 114 में, डी अनुच्छेद 110 में। बताओ धन विधेयक की परिभाषा भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? ठीक है, ठीक है, ठीक है साथियों, इसका आंसर होगा डी, अनुच्छेद 110 में है धन विधेयक की परिभाषा, जबकि प्रक्रिया 109 में है, 117 में वित्त विधेयक है। क्वेश्चन नंबर 16, निम्न में से गलत है। ए अनुच्छेद 108 कुछ दशाओं में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, बी अनुच्छेद 120 संसद में प्रयोग की जाने वाली भाषा, सी अनुच्छेद 111 वार्षिक वित्तीय विवरण बजट, डी अनुच्छेद 114 विनियोग विधेयक। बताओ गलत, तीन सही है एक गलत है, गलत कौन सा है वो बता दो साथियों। आज तो अनुच्छेद ही अनुच्छेद का क्वेश्चन करे है सर। हाँ जी, मैंने पहले क्लासों में अनुच्छेद क्लियर करवाए थे बावन से एक सौ इक्यावन तक। इसका आंसर होगा सी, अनुच्छेद 111 वार्षिक वित्तीय विवरण बजट, ना जी ना 112 में है वार्षिक वित्तीय विवरण बजट। क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारतीय संविधान के भाग पांच संघ के अध्याय तीन राष्ट्रपति की विधायी शक्ति संबंधी कौन सा अनुच्छेद है? ए अनुच्छेद 122, बी अनुच्छेद 123, सी अनुच्छेद 143, डी अनुच्छेद एक सौ उनतीस। बता दो विधायी शक्ति संबंधी कौन सा अनुच्छेद है साथियों। जो मुसीबत में भी मुस्कुराता है वही बादशाह कहलाता है। तो मुसीबत कितनी हो, दिखते कितनी हो, फिर भी हमें आगे बढ़ते रहना है। जो मुसीबत में ही मुस्कुराता है वही बादशाह कहलाता है। इसका आंसर होगा बी अनुच्छेद 123, 1 2 3, उसमें विधायी शक्ति अध्यादेश जारी करने की अध्याय तीन में ध्यान दो 123। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, राष्ट्रपति की अध्यादेश शक्ति मान्य होती है ए छह सप्ताह तक, बी बारह सप्ताह तक, सी छह माह तक, डी एक माह तक। बताओ साथियों राष्ट्रपति की अध्यादेश शक्ति कितने समय तक मान्य होती है? जो अध्यादेश से कानून बनाए वह कानून कितने समय तक मान्य होगा? कैसी लग रही है आज वाली प्रश्नोत्तरी बता दो, है ना गजब, रोचक और मजेदार साथियों। रिजाई में बैठ करके आप जो प्रश्नोत्तरी कर रहे हो उसके मजे ही अलग आ रहे होंगे आज तो साथियों।
इसका आंसर होगा सी, छह माह तक। राष्ट्रपति की अध्यादेश शक्ति है वो छह माह तक ही मान्य होगी, क्योंकि छह माह में संसद के अधिवेशन होना जरूरी है। क्वेश्चन नंबर 19, निम्न में से गलत कथन है। ए, राष्ट्रपति द्वारा किसी भी समय अध्यादेश वापस लिया जा सकता है। बी, राष्ट्रपति की अध्यादेश शक्ति संसद के अधिवेशन में आने के बाद छह सप्ताह तक ही मान्य हो सकती है। सी, संविधान के अनुच्छेद 122 में राष्ट्रपति विधायी शक्ति का उल्लेख है। डी, राष्ट्रपति द्वारा जारी अध्यादेश का वही बल और प्रभाव होगा जो संसद के अधिनियम का होता है। बताओ साथियों, निम्न में से गलत कथन कौन सा है? तीन सही है, एक गलत है, गलत कौन सा है वो बता दो साथियों। ठीक है ना, आज वाली प्रश्नोत्तरी अगर अच्छी लग रही है तो इसे एक बार शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ अभी, और लाइक करना तो मत भूलना। बहुत कम लाइक कर रहे हो प्यारे विद्यार्थियों, क्या बात है। इसका आंसर होगा सी, संविधान के अनुच्छेद 122 में राष्ट्रपति की विधायी शक्ति का उल्लेख है। ना जी ना, 122 नहीं 123 है, एक दो तीन में है विधायी शक्ति का, और तीनों बातें सही है। क्वेश्चन नंबर 20, भारतीय संसद के सदन है। ए दो, बी तीन, सी चार, डी पांच। ये तो बता ही दोगे, देखो जल्दी जल्दी बता रहे हैं प्यारे विद्यार्थी। हाँ जी, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ऐसा क्वेश्चन भी आया हुआ है बहुत बार, ये मत सोचना इतना इजी क्वेश्चन तो क्या आएगा। साथियों इजी क्वेश्चन भी तो होते हैं ना पेपर में, तो उसमें आ सकता है भारतीय संसद के सदन है। इसका आंसर होगा ए, दो सदन है, पहला लोकसभा, दूसरा राज्यसभा, जबकि संसद के अंग तीन हो जाएंगे, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। और तो बेरो ही है मान्य सर। क्वेश्चन नंबर 21, किस संविधान संशोधन के द्वारा कहा गया कि राष्ट्रपति की अध्यादेश शक्ति को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती, न्यायिक समीक्षा नहीं हो सकती? ए बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, बी चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, सी अड़तीसवें संविधान संशोधन द्वारा, डी उनचालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। बताओ साथियों, पढ़ा हुआ तो है, कंफ्यूज हो रहे हो क्या? कभी बयालीसों होगो, चौवालीसों होगो, अड़तीसों होगो, उनचालीसों, बताओ, करो अपना मूल्यांकन। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है ना? इसका आंसर होगा सी, अड़तीसवें संविधान संशोधन 1975 में किया था, लेकिन उसके बाद में चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 में ये प्रावधान हटा दिया गया। क्वेश्चन नंबर 22, वर्तमान में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 राष्ट्रपति विधायी शक्ति में कितने पार्ट हैं, कितने पार्ट बंटे हुए उसके अंदर, संविधान के अंदर बताना शब्द से। ए एक, बी दो, सी तीन, डी चार। बताओ साथियों, आजकल ऐसा अंदरूनी क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है, अगर आपने मेरी पीछे वाली क्लासें देखी है तो इसका आंसर जरूर बता दोगे। इसका आंसर होगा सी, तीन ही है। एक बार चार बने थे अड़तीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचहत्तर, लेकिन अठहत्तर में उसे हटा दिया, तो ये मानो वर्तमान में तो तीन ही पार्ट बने हुए, एक दो और तीन।
क्वेश्चन नंबर तेईस, निम्न में से गलत कथन है। ए, राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करने की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विधायी शक्ति है। बी, राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने की शक्ति की प्रकृति अल्पकालीन होती है। सी, राष्ट्रपति किसी कर विधि को भी परिवर्तित या संशोधित कर सकता है तथा संविधान संशोधन हेतु अध्यादेश जारी भी कर सकता है। डी, राष्ट्रपति किसी भी अध्यादेश को प्रधानमंत्री के नेतृत्व वाले मंत्रिमंडल की सलाह पर ही जारी करता है अथवा वापस लेता है। बताओ साथियों, निम्न में से गलत कथन, तीन सही बातें एक गलत है, गलत कौन सी है वो बता दो साथियों। करो अपना मूल्यांकन, कैसी लग रही है आज वाली प्रश्नोत्तरी, है ना गजब और मजेदार। इसका आंसर होगा सी, राष्ट्रपति किसी कर विधि को भी परिवर्तित या संशोधित कर सकता है तथा संविधान संशोधन हेतु अध्यादेश जारी भी कर सकता है। ना जी ना, संविधान संशोधन का अध्यादेश जारी नहीं कर सकता, ऊपर वाली बात सही है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, भारतीय संविधान के भाग पांच संघ के अध्याय चार संघ की न्यायपालिका का उल्लेख है अनुच्छेद एक सौ चौबीस एक सौ सैंतालीस तक। तो अनुच्छेद एक सौ चौबीस में किसका उल्लेख है? ए, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक का, बी, भारत के उच्च न्यायालयों का गठन, सी, भारत के महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल का, डी, उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन का उल्लेख है। बताओ साथियों, अनुच्छेद एक सौ चौबीस अगर आपने पढ़ा है तो हम क्रम से चले हैं। पहले अध्याय एक के क्वेश्चन देखे आठ, उसके बाद में अध्याय दो के देखे, फिर अध्याय तीन के, अब अध्याय चार के देखेंगे साथियों। इसका आंसर होगा डी, उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन का उल्लेख है अनुच्छेद एक सौ चौबीस में, जो कि उच्चतम न्यायालय संघीय न्यायपालिका एक सौ चौबीस से एक सौ सैंतालीस के अनुच्छेद तक। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, अनुच्छेद एक सौ सत्ताईस के अंतर्गत तहत तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? ए, भारत का राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश की पूर्व सहमति से, बी, भारत का मुख्य न्यायमूर्ति राष्ट्रपति की पूर्व सहमति से, सी, भारत का राष्ट्रपति केंद्रीय कानून मंत्री की पूर्व सहमति से, डी, भारत का राष्ट्रपति केंद्रीय मंत्री परिषद की पूर्व सहमति से। बताओ साथियों, कंफ्यूज हो गए क्या? हाँ जी, ऐसे क्वेश्चन भी बना दिए जाते हैं। अनुच्छेद एक सौ सत्ताईस के तहत तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? करो अपना मूल्यांकन, बताओ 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 इसका आंसर क्या होगा। मट्टा सर बड़ा जोर का है। इसका आंसर होगा बी, भारत का मुख्य न्यायमूर्ति राष्ट्रपति की पूर्व सहमति से तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। जब गणपूर्ति नहीं होती है उस समय करेगा कौन? मुख्य न्यायमूर्ति, और पूर्व सहमति राष्ट्रपति की होगी। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, वर्तमान में भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कुल है? ए छब्बीस, बी इकतीस, सी चौंतीस, डी सात प्लस एक बराबर आठ। बताओ साथियों, बहुत इजी क्वेश्चन है ये तो बता ही दोगे ना। देखो कई मुस्कुरा रहे हैं, कई हंस रहे हैं, कि सर आज क्वेश्चन खट्टों काट के ले आया बेरोई को नहीं आज तो। हाँ साथियों, बताओ इसका आंसर।
इसका आंसर होगा सी, चौंतीस है वर्तमान कुल न्यायाधीशों की संख्या भारत के सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट उच्चतम न्यायालय तैंतीस अन्य न्यायाधीश और एक मुख्य, तो यहाँ कुल पूछा है तो कुल में चौंतीस ही आएगा, मुख्य को छोड़ करके तैंतीस होंगे। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की राष्ट्रपति शक्ति किस अनुच्छेद में है? ए अनुच्छेद 123 में, बी अनुच्छेद एक सौ उनतीस में, सी अनुच्छेद एक सौ सैंतीस में, डी अनुच्छेद एक सौ तिरालीस में। बताओ साथियों, उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की राष्ट्रपति की शक्ति किस अनुच्छेद में है? करो अपना मूल्यांकन। आज तो अनुच्छेद अनुच्छेदा का ही क्वेश्चन है। हाँ जी जरूर, आज अनुच्छेदों के ही ज्यादातर क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा डी अनुच्छेद एक सौ तिरालीस। याद करो साथियों, एक चार तीन परामर्श लेने की शक्ति है राष्ट्रपति की सर्वोच्च न्यायालय से। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, निम्न में से गलत है। ए सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, बी सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ प्रधानमंत्री दिलाता है, सी सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देते हैं, डी सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल पैंसठ वर्ष की आयु तक होता है। बताओ निम्न में से गलत, तीन सही है एक गलत है, गलत कौन सा है वो छांटो प्यारे विद्यार्थियों। अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं, एक साथ चार क्वेश्चन तैयार हो सकते हैं। मैंने कहा ना ज्यादा से ज्यादा मैटर पहुंचाना ही मेरा उद्देश्य है, आपका काम है तैयार करना। इसका आंसर होगा बी, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ प्रधानमंत्री दिलाता है। ना जी ना, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ राष्ट्रपति या राष्ट्रपति द्वारा नामित व्यक्ति दिलाता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस, निम्न में से असंगत है। ए अनुच्छेद एक सौ चौबीस उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन, बी अनुच्छेद एक सौ छब्बीस कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा, सी अनुच्छेद एक सौ सत्ताईस उच्चतम न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना, डी अनुच्छेद एक सौ तीस उच्चतम न्यायालय का स्थान। बताओ साथियों निम्न में से असंगत है, तीन सही है एक गलत है, गलत कौन सा है वो बताओ। अगर आपने अति महत्वपूर्ण अनुच्छेद तैयार किए हैं तो आसानी से इसका आंसर दे सकते हो साथियों, बता दो, ठीक है ना। कैसे लग रहे हैं आज वाले क्वेश्चन, हो रहा है ना आपका मूल्यांकन। इसका आंसर होगा सी अनुच्छेद एक सौ सत्ताईस उच्चतम न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना। ना जी ना, ध्यान दो, एक सौ सत्ताईस में तो जो कि रिटायर सेवानिवृत्त न्यायाधीश है उनकी बात है, जबकि अभिलेख न्यायालय तो एक सौ उनतीस में है। आ गया ना ध्यान में। क्वेश्चन नंबर तीस, उच्चतम न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता का उपबंध भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? आरंभिक अधिकारिता का ए अनुच्छेद एक सौ इकतीस में, बी अनुच्छेद एक सौ बत्तीस में, सी अनुच्छेद 133 में, डी अनुच्छेद 134 में। ये लो सर, एक साथ ही इकतीस, बत्तीस, तैतीस, चौंतीस। हाँ जी हाँ, ऐसे क्वेश्चन भी तो कई बार बना देता है पेपर सेटर, इसलिए हमें तो हर तरीके से तैयार रहना है। बताओ आरंभिक अधिकारिता का उल्लेख कौन से अनुच्छेद में है? इसका आंसर बनेगा ए, अनुच्छेद 131 में ये आरंभिक अधिकारिता एकमेव, केवल वही फैसला करेगा और कोई नहीं, वही निर्णय होगा, वहीं पे ही ये मानो अपील की जा सकती है। क्वेश्चन नंबर इकतीस, अनुच्छेद एक सौ उनतीस, उच्चतम न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना का अर्थ है ए ये अंतिम अपीलीय न्यायालय है, बी ये भारत का संघीय न्यायालय है, सी यह अपने अवमानना के लिए दंड दे सकता है, डी यह सभी प्रकार की अपीलें सुन सकता है। बताओ अभिलेख न्यायालय का अर्थ क्या होता है? अनुच्छेद एक सौ उनतीस, ये अनुच्छेद भी तैयार कर लेना, ठीक है ना। बढ़िया लग रही ना आज वाली प्रश्नोत्तरी, है ना गजब। तो शेयर कर दो और लाइक करना तो मत भूलना। इसका आंसर होगा सी, यह अपने अवमानना के लिए दंड दे सकता है। इसके निर्णय सभी जगह साक्षी के बतौर होंगे और ये अपनी न्याय अवमानना के लिए दंड दे सकता है, ऐसी शक्ति है अभिलेख न्यायालय के रूप में। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, भारतीय संविधान के भाग पांच संघ के अध्याय पांच में अनुच्छेद 148 से एक सौ इक्यावन तक उल्लेख है, किसका है बताओ? ए राष्ट्रपति की विधायी शक्तियों का, बी राष्ट्रपति के आपातकालीन शक्तियों का, सी भारत के महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल का, डी भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक का। बताओ साथियों, भाग पांच जिसका नाम संघ है, अध्याय पांच है, अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस एक सौ इक्यावन तक उसमें उल्लेख किसका है बता दो। ठीक है ठीक है ठीक है, मजे आ रहे ना आज क्वेश्चन करके प्यारे विद्यार्थियों, करो अपना मूल्यांकन। इसका आंसर होगा डी, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक का उल्लेख है अनुच्छेद 148 से एक सौ इक्यावन तक। अध्याय कौन सा? पांच, भाग पांच। क्वेश्चन नंबर तैतीस, वर्तमान में भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक है, ये तो बता ही दोगे आप पक्का, देख लेना साथियों। A K K Venugopal, B Rajiv Mehrishi, C Girish Chandra Murmu, D Soma Rai Varman. बताओ साथियों, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक है। देखो अब जल्दी जल्दी बता रहे हैं, वेरी गुड साथियों। हाँ जी, इसका आंसर बनेगा सी, गिरीश चंद्र मुर्मू होगा वर्तमान में भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक CAG C A G. Question number चौंतीस, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के संघ के लेखाओं संबंधी प्रतिवेदनों को किसके समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा? ए संसद के, बी वित्त आयोग के, सी राष्ट्रपति के, डी लोक लेखा समिति के। बताओ साथियों, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के संघ के लेखाओं संबंधी जो प्रतिवेदन है वो किसके समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा? ठीक है ठीक है, है ना मजेदार आज वाली प्रश्नोत्तरी।
इसका आंसर होगा सी, राष्ट्रपति के। ध्यान दो साथियों, किसके समक्ष प्रस्तुत करेगा वो? राष्ट्रपति को देगा, राष्ट्रपति उसे संसद को देगा। क्वेश्चन नंबर 35 निम्न में से असंगत है। ए अनुच्छेद 148 भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक, बी अनुच्छेद 150 संघ के और राज्यों के लेखाओं का प्रारूप, सी अनुच्छेद एक सौ उनचास नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कर्तव्य और शक्तियां, डी अनुच्छेद एक सौ इक्यावन नियंत्रक महालेखा परीक्षक अपने पद पर न रहे जाने के पश्चात भारत सरकार के या किसी राज्य की सरकार के अधीन किसी और पद का पात्र नहीं होगा। बताओ साथियों, अनुच्छेद तैयार किए होंगे? बता दो असंगत तीन सही है, एक गलत है। गलत कौन सा है वो पकड़ो साथियों, करो अपना मूल्यांकन, ठीक है ना। आज वाली प्रश्नोत्तरी गजब और महत्वपूर्ण, क्योंकि आज अनुच्छेद अनुच्छेदों के ही ज्यादातर क्वेश्चन है। वैसे तो भाग 5 बहुत बड़ा है, कितने ही क्वेश्चन बन सकते हैं। इसका आंसर होगा डी अनुच्छेद एक सौ इक्यावन नियंत्रण महालेखा परीक्षक अपने पद पर न रहे जाने के पश्चात भारत सरकार के या किसी राज्य की सरकार के अधीन किसी और पद का पात्र नहीं होगा। ना जी ना, एक सौ इक्यावन में नहीं, ये बात तो 148 में ही लिखी हुई है। एक सौ इक्यावन में तो प्रतिवेदन सन परीक्षा प्रतिवेदनों के बारे में है। क्वेश्चन नंबर 36, भारत के नियंत्रण महालेखा परीक्षक से संबंधित किन बातों का उल्लेख संविधान में नहीं है? एक नंबर नियुक्ति, दो नंबर योग्यता, तीन नंबर शपथ, चार नंबर कार्यकाल, पांच नंबर हटाना, छह नंबर त्याग पत्र। अब ऑप्शन है ए में है एक ती-, दो तीन, बी में दो तीन पांच, सी में दो चार छह, डी में चार पांच छह। बताओ साथियों, करो अपना मूल्यांकन, सही प्रकार से पढ़ो क्वेश्चन को, समझो और उसके बाद में आंसर दो। साथियों इसका आंसर होगा सी, दो चार और छह। कहने का मतलब है योग्यता का, कार्यकाल का और त्याग पत्र का संविधान में कोई उल्लेख नहीं है, व्यवहार में परंपरा बनी हुई है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, भारत के नियंत्रण महालेखा परीक्षक के किसी राज्य के लेखाओं संबंधी प्रतिवेदनों को उस राज्य के राज्यपाल के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा, तो बताओ राज्यपाल उसे किसके समक्ष रखवाएगा? ए संसद के, बी राष्ट्रपति के, सी राज्य के विधानमंडल के, डी लोक लेखा समिति के। बताओ, अच्छी प्रकार से क्वेश्चन को पढ़ो और समझो, उसके बाद में आंसर बताओ। अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन निकल सकता है साथियों, है ना। आज वाले क्वेश्चन गजब रोचक और महत्वपूर्ण, मजे आ रहे हैं ना। इसका आंसर होगा सी, राज्य के विधानमंडल के समक्ष रखवाएगा राज्यपाल, जबकि संसद के समक्ष तो राष्ट्रपति रखवाता है। नोट करो अनुच्छेद एक सौ इक्यावन।
क्वेश्चन नंबर अड़तीस, निम्न में से गलत कथन है। ए, भारत के कैग की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा अधिपत्र जारी करके। बी, भारत के कैग को शपथ केवल राष्ट्रपति दिलाएगा। सी, भारत का कैग अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को संबोधित करेगा। डी, भारत के कैग को 2.50 लाख रुपए मासिक वेतन मिलता है। बताओ साथियों, इसका आंसर गलत बताना है। तीन सही है, एक गलत है। तुम्हारी किस्मत का लिखा तुमसे कोई नहीं छीन सकता, अगर भरोसा है रब पर तो तुम्हें वो भी मिलेगा जो तुम्हारा हो नहीं सकता। अगर रब पे, भगवान पे, मालिक पे अगर भरोसा है तो वो भी मिलेगा एक दिन। इसका आंसर होगा बी, भारत के कैग को शपथ केवल राष्ट्रपति दिलाएगा। ना जी ना, राष्ट्रपति या राष्ट्रपति द्वारा नामित व्यक्ति दिलाएगा, केवल राष्ट्रपति नहीं आएगा, ये गलत हो जाएगा और तीनों बातें सही है। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक का कार्यकाल होता है। ए, सामान्यतः पांच वर्ष, बी, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, सी, पांच वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो पहले हो, डी, छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो पहले हो। बताओ साथियों, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक का कार्यकाल होता है कैग का, कंप्ट्रोलर ऑडिटर जनरल। बता दो साथियों, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान दो साथियों, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन निकल सकता है, ऐसा गौर करो। बताओ बताओ कैसे लग रहे हैं आज वाले क्वेश्चन, शेयर कर दो एक बार। इसका आंसर होगा डी, छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो पहले हो, सामान्य पांच नहीं होगा, राष्ट्रपति प्रसाद पर्यंत, चाहे संविधान में उल्लेख ना हो। क्वेश्चन नंबर चालीस, आठ अगस्त 2020 को गिरीश चंद्र मुर्मू भारत के चौदहवें नंबर के नियंत्रक महालेखा परीक्षक कैग बने। उससे पहले वे किस पद पे थे? ए, बिहार के राज्यपाल थे, बी, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल थे, सी, प्रधानमंत्री के वित्त सचिव थे, डी, भारत के चुनाव आयुक्त थे। बताओ साथियों, गिरीश चंद्र मुर्मू, जी सी मुर्मू कह सकते हो, जो कि कैग बनने से पहले किस पद के ऊपर थे? बता दो साथियों। न थकान होनी चाहिए न हार होनी चाहिए, जीत के लिए निकले हो तो बस जीत होनी चाहिए। इतनी शिद्दत से परिश्रम करो कि हार भी श्रम से हार जाए साथियों, इसलिए हमें तो जीत हासिल करनी है। इसका आंसर होगा बी, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल थे, जो पहले उपराज्यपाल बने थे जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के। तो अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन निकल सकता है ये। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, निम्न में से असंगत है। ए, अनुच्छेद बावन भारत का राष्ट्रपति, बी अनुच्छेद छप्पन राष्ट्रपति का निर्वाचन, सी अनुच्छेद साठ राष्ट्रपति द्वारा शपथ, डी अनुच्छेद इकसठ राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया। बताओ असंगत, ये अनुच्छेद तो आएंगे साथियों, और ध्यान दो, नोट करो। अगला भारतीय राज व्यवस्था का टेस्ट संविधान का भाग छह राज्य सरकार के टॉप मोस्ट जो अनुच्छेद है उनसे संबंधित होगा। वैसे राज्य सरकार बहुत बड़ा टॉपिक है। इसका आंसर बनेगा बी अनुच्छेद छप्पन राष्ट्रपति का निर्वाचन। ना जी ना, छप्पन में राष्ट्रपति की अवधि है, निर्वाचन तो अनुच्छेद चौपन में है, याद करो। क्वेश्चन नंबर बयालीस, सरकार के अंग होते हैं ए दो, बी तीन, सी चार, डी पांच। बता दो, ये तो बता दोगे, देखो मुस्कुरा रहे हैं कि गुरुजी इससे क्वेश्चन थोड़ी आवे। हाँ जी, बहुत बार पूछा हुआ है ये क्वेश्चन भी, चाहे इजी क्वेश्चन ही क्यों ना हो। बता दो ना इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, इसका आंसर होगा बी तीन। सरकार के तीन ही अंग होते हैं, पांच मत कर देना। व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। जब हमने टॉपिक शुरू किया देखा होगा आपने। क्वेश्चन नंबर तियालीस, भारतीय संविधान के सबसे बड़े भाग पांच का सबसे बड़ा अध्याय कौन सा है? अध्याय कौन सा है वो बता दो अब। ए पहला अध्याय कार्यपालिका, बी दूसरा अध्याय संसद, सी चौथा अध्याय संघ की न्यायपालिका, डी पांचवा अध्याय नियंत्रक महालेखा परीक्षक। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा? करो अपना मूल्यांकन, भाग पांच एकदम क्लियर हो जाना चाहिए। इसका आंसर होगा बी दूसरा अध्याय संसद है। अनुच्छेद उन्यासी से लेकर एक सौ बाईस तक कुल चौवालीस अनुच्छेद है उसके अकेले के अंदर, तो अध्याय दूसरा सबसे बड़ा है भाग पांच का। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, भारत की संघीय कार्यपालिका में कौन शामिल नहीं है जो कि कार्यपालिका देश में प्रशासनिक कार्य करती है? ए राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति, बी प्रधानमंत्री और उसकी मंत्री परिषद, सी भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक, डी भारत का महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल। बताओ कौन नहीं है कार्यपालिका में? अगर तुम सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो पहले सूरज की तरह जलो तपो, तभी आप चमकोगे साथियों, पहले मेहनत करो। एपीजे अब्दुल कलाम ने यह बात कही है। इसका आंसर होगा सी भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक कार्यपालिका में नहीं है और तीनों कार्यपालिका में माने जाते हैं। इनका अध्याय अलग ही है, नियंत्रक महालेखा परीक्षक का भाग पांच में अध्याय पांच है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, भारत देश में कानून की जांच का कार्य कौन करता है? ए व्यवस्थापिका, बी कार्यपालिका, सी न्यायपालिका, डी उपरोक्त तीनों। बताओ साथियों, भारत देश में कानूनों की जांच का कार्य कौन करता है? ठीक है, ठीक है, ठीक है। इसका आंसर होगा सी न्यायपालिका करती है। कानूनों की रक्षा करना, व्याख्या करना और जांच करना, न्याय करना, कानूनों को तोड़े तो सजा या दंड देना। क्वेश्चन नंबर छियालीस, किसी कारणवश राष्ट्रपति का स्थान रिक्त होने पर चुनाव कराए जाएंगे।
ए यथाशीघ्र, बी दो माह के भीतर, सी छह माह के भीतर, डी तीन माह के भीतर। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा? किसी कारणवश राष्ट्रपति का स्थान रिक्त होने पर चुनाव कराए जाएंगे, कब करवाए जाएंगे वो बताओ। इसका आंसर होगा सी छह माह के भीतर करवाए जाएंगे, न कि यथाशीघ्र। छह माह के भीतर लिखा हुआ है भारतीय संविधान के अनुच्छेद बासठ में। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करेगा, ये किस अनुच्छेद में है? ए अनुच्छेद 101 में, बी अनुच्छेद 108 में, सी अनुच्छेद 115 में, डी अनुच्छेद 118 में। बता दो इसका आंसर क्या होगा साथियों, अगर आपने अनुच्छेद पढ़े होंगे तो। आज तो अनुच्छेद का ही अनुच्छेद का क्वेश्चन डाला है सर। हाँ जी, आज ज्यादातर अनुच्छेद के ही क्वेश्चन है और मेरा यही उद्देश्य है कि ज्यादा से ज्यादा अनुच्छेद तैयार करवाऊं मैं आपको। इसका आंसर होगा डी अनुच्छेद 118 में है, 108 मत कर देना। हाँ, संयुक्त बैठक का प्रावधान है कि राष्ट्रपति बुलाएगा तीन स्थितियों में, लेकिन अध्यक्षता 118 चार में है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, भारत के राष्ट्रपति हेतु कौन सा एक कार्य नहीं है? ए प्रति हस्ताक्षर, बी संसद में संदेश, सी विधेयक पर अस्वीकृति, डी संसद में भाषण। बताओ, पढ़ो, ऐसा क्वेश्चन देखा है क्या कभी? हाँ जी, एक बार यूपीएससी में आया हुआ है ये, ध्यान दो साथियों। लोग क्या कहेंगे, पहले दिन हंसेंगे, दूसरे दिन मजाक उड़ाएंगे और तीसरे दिन भूल जाएंगे, इसलिए लोगों की परवाह मत करो। करो वो जो उचित हो, जो आप चाहते हो, जिसे आप खुश हो। याद रखना, जिंदगी आपकी है, लोगों की नहीं। इसका आंसर होगा ए प्रति हस्ताक्षर एक कार्य नहीं है राष्ट्रपति का। नोट कर लेना, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर उनचास, राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा, ये किस अनुच्छेद में वर्णित है? ए अनुच्छेद तिहत्तर में, बी अनुच्छेद चौहत्तर में, सी अनुच्छेद पिछहत्तर में, डी अनुच्छेद सतहत्तर में। बताओ साथियों, very very most important question है, बहुत बार पूछा हुआ भी है और आगामी भविष्य में पूछा भी जा सकता है। बता दो कैसी लग रही है आज वाली प्रश्नोत्तरी, आ रहे ना मजे क्वेश्चन करके। आपने अपना मूल्यांकन किया होगा भाग पांच से संबंधित जो टॉपिक हैं। इसका आंसर बनेगा बी अनुच्छेद चौहत्तर में ये कहा गया कि राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा। याद रखना, राष्ट्रपति मंत्री परिषद की सलाह पे काम करता है। क्वेश्चन नंबर पचास, कौन बिना सदन का सदस्य बने सदन की अध्यक्षता करता है? ए राष्ट्रपति, बी उपराष्ट्रपति, सी महान्यायवादी, डी नियंत्रक महालेखा परीक्षक। Very very most important question है, सोचो बताओ, अंतिम है साथियों, कौन बिना सदन का सदस्य बने सदन की अध्यक्षता करता है? इसका आंसर बनेगा बी, उपराष्ट्रपति, जो कि राज्यसभा की अध्यक्षता करता है, जो कि राज्यसभा का सदस्य नहीं होता। उपराष्ट्रपति सभापति होता है राज्यसभा का। नोट कर लेना, अति महत्वपूर्ण है। ये आपके सामने नोट्स प्यारे विद्यार्थियों, जो कि पहले सरकार से संबंधित परिभाषा दिए, सरकार के अंग दिए, स्क्रीनशॉट लेकर के इन्हें तैयार कर लेना। भारत में सरकार जो कि दोहरी सरकार है, संघात्मक शासन व्यवस्था, संघ सरकार और राज्य सरकार, नोट करना महत्वपूर्ण है साथियों। ये नोट्स आपको अन्यथा इस तरीके के नोट्स जल्दी से नहीं मिलेंगे। संघात्मक एकात्मक शासन व्यवस्था का अर्थ दिया है, उदाहरण दिया है, भारत में संघ सरकार का उल्लेख कैसे है, जो कि अध्याय 5 हमने पीछे पढ़े भी थे, उसके नोट्स है संक्षेप में। संघ या संघीय केंद्र सरकार, संघीय व्यवस्थापिका, संघीय कार्यपालिका, संघीय न्यायपालिका का उल्लेख है, नोट कर लेना स्क्रीनशॉट लेकर के। मेरे प्यारे विद्यार्थी और प्यारे दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। अच्छा लगा हो तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लाइक करें। आपने अपना कीमती समय निकाल कर ये वीडियो देखा, उसके लिए आपका बहुत बहुत आभार और बहुत धन्यवाद। नोट ध्यान देना, Indian polity test series number 20, अगला भारतीय राज्य व्यवस्था टेस्ट टॉपिक भारतीय संविधान का भाग 6 होगा राज्य सरकार। 28 दिसंबर 2020 सोमवार सुबह 8 बजे तैयार हो जाना। अब 10 बजे की जगह कब होंगे? 8 बजे होंगे हमारे टेस्ट, ये भी ध्यान देना। जो कि Rajasthan history test series number 9 अगला इतिहास टेस्ट टॉपिक होगा राजस्थान के इतिहास में राजस्थान के अन्य महत्वपूर्ण राजवंश जो रह गए हों, कुछ अति महत्वपूर्ण हमने देख लिए पहले। जैसलमेर का भाटी वंश, भरतपुर का जाट वंश, झालावाड़ का झाला वंश और करौली का यादव वंश, प्रतिहार वंश, परमार वंश आदि। 23 दिसंबर 2020 बुधवार सुबह 8 बजे हो जाना तैयार साथियों। ये टॉपिक तैयार कर लेना किसी गाइड या बुक से। आज वाला वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर देना प्यारे विद्यार्थियों। और आपके 50 में से कितने क्वेश्चन सही हुए ये भी बताना कमेंट बॉक्स में। राह नहीं छोड़ूंगा मैं, हार नहीं मानूंगा, जब तक मंजिल नहीं मिलती यूं ही चलता जाऊंगा मैं। अपने आप से ये वादा करो साथियों, जब तक हमें मंजिल नहीं मिलती ऐसे ही चलते रहना है। ये मानो अपनी तैयारी को निरंतर कंटिन्यू जारी रखना है, जो मैं बार-बार कहता भी रहता हूं साथियों आपको, क्योंकि मेहनत तो करनी होगी अगर हमें सफलता प्राप्त करनी है तो क्यों न एक बार ही कर ली जाए साथियों। बता दो आज वाला वीडियो कैसा लगा। हिम्मत मत हारो, क्योंकि पहाड़ों से निकली हुई नदी ने आज तक रास्ते में किसी से पूछा नहीं कि समुद्र कितना दूर है साथियों। तो इसलिए अंत में यही कहूंगा, सदा खुश रहो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, प्रेम से मस्त रहो, अपने लिए और अपनों के लिए। एक बार पुनः आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ओके साथियों।